तो फ्रेंड्स, गणपति बापा के लिए आज हम बनाएँगे स्वादिष्ट churma के laddu. इसे हम बनाएँगे बिना फ्राई किए और कम से कम घी के साथ इस मिठाई को हम बनाएँगे और खाने में फिर भी ये उतने ही अमेजिंग लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये बढ़िया से churma के laddu बनाने के लिए हम लेंगे एक कप भर के बेसन। तो ये नॉर्मल वाला बेसन है और इसे मैंने छान के लिया है। और इसके साथ ही इसमें हम डाल देंगे एक कप भर के बारीक वाली सूजी। तो दोनों चीज़ें मैंने इक्वल क्वांटिटी में ली है। अब ये जो सूजी और बेसन है, इसे हम पहले तो अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। तो चलिए अभी इसमें हम डाल देंगे शुद्ध देसी घी। तो सिर्फ तीन बड़े चम्मच जितना घी इस मिठाई के लिए काफ़ी है और इसे हम हल्का सा पिघला के लेंगे। तो अभी इस घी को हमें सूजी और बेसन के साथ अच्छे से मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसे मसल मसल के हमें मिक्स करना है। और अभी इसमें हम पानी डाल के इसका आटा गूँथेंगे। तो पानी बहुत थोड़ा थोड़ा करके ही हम डालेंगे। तो इसका जो आटा है, जैसे रोटी का आटा रहता है वैसा ही हम लगाएँगे, क्योंकि इसमें हमने सूजी डाली है और सूजी पानी पीती है, तो सॉफ्ट डो हम लगाएँगे। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही सॉफ्ट है, ऐसा ही आटा हमें लगाना है। और अभी इसे हम रेस्ट करने देंगे पंद्रह मिनट के लिए। तो चलिए तब तक हम अपने ड्राई फ्रूट को घी में फ्राई कर लेते हैं। तो आप बिना फ्राई किए भी ले सकते हैं, लेकिन घी में फ्राई किए हुए ये जो ड्राई फ्रूट है वो और भी अच्छे लगते हैं इस मिठाई में। तो एक पैन में थोड़ा सा घी डालेंगे और इसमें हम अपने ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो मैंने काजू और बादाम लिए हैं। इसे हमें हल्का सा ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। और चलिए इसे अभी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो चलिए अभी उसी पैन में हम लेंगे एक कप भर के शक्कर। तो सूजी हमने एक कप ली थी, बेसन एक कप लिया था, तो शक्कर भी एक कप लेंगे। और इसमें हम डाल देंगे आधा कप जितना पानी। तो मीडियम हाई फ्लेम पे इस शक्कर को हम पहले तो पिघला लेंगे। तो अभी ये जो चाशनी है ये उबल रही है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा केसर और इसे हमें पाँच से छः मिनट तक उबलने देना है लो मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे हमें कोई एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इसमें तार नहीं बन रहा है, बस तार बनना शुरू हो रहा है। तो ये हल्की सी गाढ़ी हो चुकी है, बस इसी स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। तो इसे हम चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस चाशनी को हम ठंडा होने देंगे। तो चलिए तब तक आटा देख लेते हैं। तो 15-20 मिनट के बाद आटे ने अच्छे से रेस्ट कर लिया है। इसे हम इक्वल पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे। तो आटे को अच्छे से स्मूथ कर लेते हैं और इसकी हमें एक बड़ी सी रोटी बनानी है।
और इस रोटी को हम हल्का सा मोटा भी रखेंगे। तो इतने आटे में से चार बड़ी रोटियाँ हम बनाएँगे। तो आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। तो चलिए अभी इस रोटी को हम एक तवे के ऊपर सेक लेंगे। इसे दोनों साइड से अच्छे से हम सेक लेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। तो फ्रेंड्स, तब तक अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो जल्दी से नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर लीजिए और वीडियो को शेयर भी कर लीजिए। कमेंट में एक यमी टाइप कर दीजिए ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और ऐसी यमी रेसिपी के लिए आप मेरे पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो जो रोटी है वो अच्छे से सिक चुकी है। इसे हम इस तरह से रफली कट कर लेंगे और अभी इसे हम एक मिक्सी जार में डालेंगे और इसका हमें एकदम फाइन पाउडर पीसना है। तो पल्स मोड पे इसका एक फाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं। तो चलिए laddu बनाने का मिक्स है वो रेडी है। इसमें हम अपने ड्राई फ्रूट को भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ड्राई फ्रूट को इस laddu के मिक्स के साथ। तो चलिए जो ड्राई फ्रूट है वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अभी ये जो चाशनी है इसे हम इस मिक्स के अंदर डाल देंगे। इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो इसे हम इस तरह से डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। तो चाशनी को हम अच्छे से इस laddu के मिक्सचर के साथ कंबाइन करते जाएँगे। तो वैसे तो ये जो चाशनी है ये इतने laddu के मिक्सचर के लिए काफ़ी है, लेकिन अगर आप कम मीठा खाते हैं तो एक से दो टेबलस्पून आप इसमें कम डालिएगा। तो आप देख सकते हैं ये जो laddu का मिक्सचर है ये अच्छे से बनने लगा है और ये अच्छे से मॉइस्ट भी हो चुका है। तो अभी इसमें से हम मीडियम साइज़ के laddu बना लेंगे। तो इस तरह से इसे हम गोल गोल घुमाते जाएँगे। तो ये एकदम स्मूथ हो चुका है। तो ये लीजिए हमारा एक churma का laddu बन के तैयार है। तो इसी तरह से सारे churma के laddu हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस फेस्टिव सीज़न आप भी इस मिठाई को ज़रूर बनाना। ये कम से कम घी में बन जाती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो उम्मीद है रेसिपी अच्छी लगी है। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। कमेंट में यमी टाइप कर लीजिए और मेरे पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो हम जल्द मिलेंगे ऐसी यमी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।